Welcome friends हमारे YouTube channel RK nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें। एक 27 वर्ष की महिला बिना दर्द के वजाइनल स्पॉटिंग के साथ हॉस्पिटल में भर्ती होती है। एक 27 वर्ष की महिला बिना दर्द के वजाइनल स्पॉटिंग के साथ हॉस्पिटल में भर्ती होती है। हिस्ट्री पिछले तीन महीने से एमेनोरिया और उसके प्रथम मिस्ड पीरियड के बाद प्रेगनेंसी टेस्ट कंफर्म होना बताती है। वह इसे संभावित एबॉर्शन का मामला मानती है। मुख्य रूप से यह किस प्रकार का एबॉर्शन हो सकता है फ्रेंड्स बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, किस करें। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें फ्रेंड्स, तभी आंसर दें। जब तक क्वेश्चन समझ में ना आ जाए तब तक आंसर ना दें फ्रेंड्स। पहले अच्छे से पढ़ें क्वेश्चन को। एक 27 वर्ष की महिला बिना दर्द के वजाइनल स्पॉटिंग के साथ हॉस्पिटल में भर्ती हुई है। हिस्ट्री पिछले तीन महीने से उसे एमेनोरिया और उसके प्रथम मिस्ड पीरियड के बाद प्रेगनेंसी टेस्ट कंफर्म होना बताती है। वो वह इसे संभावित एबॉर्शन का मामला मानती है। मुख्य रूप से यह किस प्रकार का एबॉर्शन हो सकता है फ्रेंड्स, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में भी आंसर दें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, थ्रेटनिंग एबॉर्शन। ठीक है, थ्रेटेंड एबॉर्शन होगा, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि दर्द या फिर बिना दर्द के रुक रुक कर वजाइनल ब्लीडिंग का होना, दर्द या फिर बिना दर्द के रुक रुक कर वजाइनल ब्लीडिंग का होना थ्रेटेंड एबॉर्शन का पहला साइन होता है। इनएविटेबल एबॉर्शन तभी कंफर्म होता है जब जांचें सर्वाइकल डायलेशन की पुष्टि करती हूँ। इनएविटेबल एबॉर्शन तभी कंफर्म हो पाता है जब जांचें सर्वाइकल डायलेशन की पुष्टि करती हूँ। और यहाँ पे मिस्ड एबॉर्शन मरे मरा हुआ भ्रूण का यूट्रस में आठ हफ्ते से ज़्यादा रहना। मिस्ड एबॉर्शन का मतलब है फ्रेंड्स कि मरे हुए जो भ्रूण का यूट्रस में आठ हफ्ते मतलब वीक से या हफ्ते से ज़्यादा रहना। इसमें प्रेगनेंसी के डिसअपियर होने के लक्षण जैसे कि फंडल हाइट का कम होना दिखाई देता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए एक्सप्लेन को आप अच्छे से पढ़ा करें, ठीक है। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप स्क्रीनशॉट ले लें, बाद में पढ़ें, लेकिन एक्सप्लेन पढ़ना ज़रूरी होता है, इससे आपके कई क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। पढ़ें क्वेश्चन नंबर दो को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। पहले अच्छे से पढ़ लें। बिना यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन या फिर पेन व बिना सर्विक्स के डायलेशन के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ब्लीडिंग का होना इंडिकेट करता है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर।
Bleeding in the first trimester without uterine contraction और pain and without dilation of the cervix indicates. अभी फ्रेंड्स आपने पढ़ा है क्वेश्चन, ठीक है, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन को अच्छे से समझ लें तभी आंसर दें फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। बिना यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन या फिर पेन व बिना सर्विक्स के डायलेशन के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ब्लीडिंग होना इंडिकेट करता है, तो फ्रेंड्स ये थ्रेटेंड एबॉर्शन के लिए इंडिकेट करता है। ऑप्शन बी आपका राइट होगा, थ्रेटेंड एबॉर्शन के लिए इंडिकेट करता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। पढ़ें क्वेश्चन नंबर तीन को और आंसर दें फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें। Vaginal bleeding occurring before 28 week of gestation indicates. गर्भावस्था के 28वें सप्ताह से पहले योनि से रक्तस्राव होना निम्नांकित के संकेत देता है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। गर्भावस्था के 28वें सप्ताह से वजाइना से रक्तस्राव का होना निम्न का संकेत देता है। बताएं फ्रेंड्स ये किसका संकेत देता है। Vaginal bleeding occurring before 28 week of gestation indicates. तो फ्रेंड्स ये थ्रेटनिंग या थ्रेटने थ्रेटेंड एबॉर्शन का संकेत देता है। ऑप्शन डी आपका राइट होगा। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। पढ़ें क्वेश्चन नंबर चार को और आंसर दें फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। कौन से प्रकार के एबॉर्शन में एक वेरिएबल पीरियड तक डेड फेटस यूट्रस के अंदर ही रहता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। जस्ट अभी आपने पढ़ा था फ्रेंड्स, ठीक है, एक्सप्लेन अभी आपने पढ़ा था। एक्सप्लेन में मैंने बताया था फ्रेंड्स कि एक्सप्लेन पढ़ना बहुत ही ज़रूरी होता है, इससे कई क्वेश्चन कवर होते हैं। तो बताएं फ्रेंड्स क्या होगा। In in which type of abortion the dead fetus remains inside the uterus for a variable period. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। कौन से प्रकार का एबॉर्शन में एक वेरिएबल पीरियड तक डेड फेटस यूट्रस के अंदर ही रहता है? तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, मिस्ड एबॉर्शन में ऑप्शन बी आपका राइट है। एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स, एक एबॉर्शन जिसमें फेटस के मरने के बाद भी कंसेप्शन के प्रोडक्ट आठ हफ्ता या उससे लंबे समय तक गर्भाशय में रह जाते हैं तो वह मिस्ड एबॉर्शन कहलाता है फ्रेंड्स। एबॉर्शन एक एबॉर्शन जिसमें कि फेटस के मरने के बाद भी कॉन्सेप्शन के प्रोडक्ट आठ सप्ताह या उससे लंबे समय तक गर्भाशय के अंदर रह जाते हैं या गर्भाशय में रह जाते हैं तो इसे मिस्ड एबॉर्शन कहा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है। पढ़े क्वेश्चन नंबर फाइव को और आंसर दें फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़ें अच्छे से फिर आंसर दें।
Dark, dark brown vaginal discharge, dark brown vaginal discharge और निगेटिव प्रेगनेंसी टेस्ट कौन से प्रकार के एबॉर्शन में मिलते हैं? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Dark brown vaginal discharge और निगेटिव प्रेगनेंसी टेस्ट कौन से प्रकार के एबॉर्शन में मिलते हैं? डार्क ब्राउन वजाइनल डिस्चार्ज और a negative pregnancy test is seen in which type of abortion. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, बताएं फ्रेंड्स। सिंपल क्वेश्चन है और सभी प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है, ये फ्रेंड्स मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, मिस्ड एबॉर्शन। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है, मिस्ड एबॉर्शन होगा। ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट है। अब एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि मिस्ड एबॉर्शन के क्लिनिकल फीचर्स में, मिस्ड एबॉर्शन के क्लिनिकल फीचर में dark brown vaginal discharge, retrogression, retrogression of breast change, stopping of uterine growth, absence of fetal heart rate. यहाँ पे फेटल हार्ट जो साउंड है वह निगेटिव प्रेगनेंसी टेस्ट होते हैं फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स। पढ़ें क्वेश्चन नंबर सिक्स को और आंसर दें फ्रेंड्स। क्या होगा इसका राइट आंसर? अच्छे से पहले पढ़ लें फिर आंसर दें। Robert sign is found in, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स और सभी पूछे गए हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दें। रॉबर्ट चिन्ह कहाँ पाया जाता है फ्रेंड्स? रॉबर्ट जो चिन्ह है, ये साइन है, ये कहाँ पर पाया जाता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। Robert sign is found in, Robert चिन्ह कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी फ्रेंड्स राइट होगा, आई यू एफ डी। ठीक है, इंट्रा यूट्राइन फेटल, कभी कभी फ्रेंड्स इसका पूरा नाम भी पूछ लिया जाता है, तो ठीक है, इंट्रा यूट्राइन फेटल डेथ होता है। ठीक है, I U F D, option C यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स की इंट्रा यूट्राइन फेटल डेथ है। ठीक है, आई यू एफ डी का ये पूरा नाम है। इसके केस में ग्रेटर ब्लड वेसल्स व हार्ट के अंदर गैस शैडो की जो प्रेजेंस होती है, इसकी उपस्थिति होती है, उसको रॉबर्ट साइन कहा जाता है फ्रेंड्स। ठीक है, इंट्रा यूट्राइन फेटल डेथ के केस में ग्रेटर ब्लड वेसल्स व हार्ट के अंदर गैस शैडो की जो प्रेजेंस होती है उसी को रॉबर्ट साइन कहा जाता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। पढ़ें क्वेश्चन नंबर सात को और आंसर दें। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। कौन सा आई यू एफ डी के एक वीक बाद ब्रेन मैटर के लिक्विफैक्शन के साथ क्रेनियल बोन्स के इरेगुलर ओवरलैपिंग के कारण दिखाई देता है फ्रेंड्स? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। Which appears due to irregular overlapping of the cranial bones along with liquefaction of the brain matter after one week of IUFD। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें।
क्वेश्चन को पढ़ लें अच्छे से तभी आंसर दें फ्रेंड्स, जल्दबाजी ना करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, स्पल्जिंग साइन। ठीक है, ऑप्शन डी आपका राइट होगा, स्पल्जिंग साइन। एक्सप्लेन देख लें, स्पल्जिंग साइन आईयूएफडी का एक इंडिकेटर होता है। स्पल्जिंग साइन जो है ये आईयूएफडी का एक इंडिकेटर होता है जिसमें abdominal ultrasound fetal cranial bones की ओवरलैपिंग या फिर ओवर ओवर राइडिंग को दिखाता है फ्रेंड्स। स्पल्जिंग साइन आईयूएफडी का एक इंडिकेटर होता है जिसमें abdominal ultrasound fetal cranial bones की ओवरलैपिंग या फिर ओवरराइडिंग को दिखाता है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठ है। पढ़ें क्वेश्चन नंबर आठ को और आंसर दें, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। पहले पढ़ लें क्वेश्चन को फिर आंसर दें, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। जब थोड़ी ब्लीडिंग हो, जब थोड़ी ब्लीडिंग हो और यूट्रस से कुछ भी एक्सपेल नहीं हुआ हो तो इसे किस प्रकार का एबॉर्शन होना मानेंगे आप? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। जब थोड़ी सी ब्लीडिंग हो जाए और यूट्रस से कुछ भी बाहर नहीं आया हो तो इसे किस प्रकार का एबॉर्शन मानेंगे? When there is little bleeding and nothing is expelled from the uterus, what type of abortion will it be considered? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सिंपल क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, सस्पेक्टेड एबॉर्शन इसे माना जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है, सस्पेक्टेड एबॉर्शन। चलिए आप एक्सप्लेन देखते हैं। जब हल्की सी ब्लीडिंग हो और यूट्रस से कुछ भी बाहर नहीं आया हो तो इसे सस्पेक्टेड एबॉर्शन माना जा सकता है फ्रेंड्स। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। पढ़ें क्वेश्चन नंबर नाइन को और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़ें क्वेश्चन को फिर आंसर दें। चौबीस सप्ताह के जेस्टेशन से पहले कॉन्सेप्शन के प्रोडक्ट प्रोडक्ट का इनवॉलेंटरी रूप से लॉस होना जाना जाता है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। चौबीस सप्ताह के जेस्टेशन से पहले कॉन्सेप्शन के प्रोडक्ट का इनवॉलेंटरी रूप से लॉस होना जाना जाता है। Involuntary loss of the product of conception before 24 weeks of gestation is known as. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से फिर आंसर दें फ्रेंड्स, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन फ्रेंड्स ए राइट होगा आपका, स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन। ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट है, स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन क्या होता है। तो यहाँ पे देख लें फ्रेंड्स कि बिना किसी स्पष्ट कारण के, बिना किसी स्पष्ट कारण के एबॉर्शन होना या फिर 22 वीक अर्थात एक सौ चौवन डेज की गर्भावस्था के पहले या फेटस का जो वजन है फ्रेंड्स ये 500 ग्राम या इससे कम पर कंसेप्शन के प्रोडक्ट का इनवॉलेंटरी लॉस होना स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन कहलाता है फ्रेंड्स।
चलिए फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, सॉरी यहाँ पे टेन है। पढ़ें क्वेश्चन नंबर टेन को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें। सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल है, क्योंकि फ्रेंड्स ये देखिए पूछे गए क्वेश्चन है, सभी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। पहले पढ़ें अच्छे से उसके बाद आंसर दें। The alert sign for ectopic pregnancy are, अस्थानिक गर्भावस्था के चेतावनी संकेत क्या हैं? बताएं क्या होगा इसका right answer. The alert signs for ectopic pregnancy are, अस्थानिक गर्भावस्था के चेतावनी के संकेत कौन से हैं? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, गेस करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी फ्रेंड्स राइट होगा, abdominal pain, vaginal bleeding and positive pregnancy test. ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, abdominal pain, vaginal bleeding and positive pregnancy test. चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इलेवन है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर इलेवन को और आंसर दें। निम्न में एक के अलावा सभी एक्टोपिक प्रेगनेंसी के संभावित परिणाम होते हैं। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्न में एक के अलावा सभी एक्टोपिक प्रेगनेंसी के संभावित परिणाम होते हैं। All of the following are possible outcomes of ectopic pregnancy except one. Guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। निम्न में एक के अलावा सभी एक्टोपिक प्रेगनेंसी के संभावित परिणाम होते हैं। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा। इसके अलावा बाकी सभी जो है एक्टोपिक प्रेगनेंसी के फ्रेंड्स रिजल्ट होते हैं, परिणाम होते हैं। ठीक है, यूट्राइन मोल, ठीक है, इसको छोड़कर यहाँ पे रैप्चर ऑफ ट्यूबल प्रेगनेंसी और tubal mole, tubal abortion, option यहाँ पे आपका ए राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी ये काफ़ी फ्रेंड्स जटिल होती है। ठीक है, इसका संभवतः अंतिम परिणाम या इसका टर्मिनेशन का तरीका tubal mole, tubal abortion, tubal rupture, it is commonest mode of termination. Tubal tubal यहाँ पे perforation of continuation of pregnancy अर्थात रेयरेस्ट हो सकता है। ठीक है, ट्यूबल परफोरेशन व कंटिन्यूएशन ऑफ प्रेगनेंसी हो सकता है। यूट्राइन मोल, जो यूट्राइन मोल यूट्राइन प्रेगनेंसी में बनता है, ना कि ट्यूबल प्रेगनेंसी में। यूट्राइन जो मोल होता है वो यूट्राइन प्रेगनेंसी में बनता है, ना कि ट्यूबल प्रेगनेंसी में। फ्रेंड्स ये प्रेगनेंसी बहुत ही ज़्यादा रिस्की होती है, खतरनाक होती है। फ्रेंड्स ये क्या होता है कि आपके एम्पुला में ही हो जाती है। ठीक है, ये क्या होता है कि आपके एम्पुला में हो जाती है। निषेचन फर्टिलाइज के बाद ये फ्रेंड्स क्या होता है कि जो स्पर्म होता है फ्रेंड्स, जो जाइगोट होता है वो फिर से आपके जो यूट्रस है उसमें ना आकर फ्रेंड्स वहीं पर फलने फूलने लगता है, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स इस, इस प्रकार की जो प्रेगनेंसी होती है उसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहते हैं फ्रेंड्स। और ये प्रेगनेंसी ज़्यादातर अधिकतर फ्रेंड्स ट्यूबल पे ही होती है, ठीक है। जो आपका एम्पुला होता है वहीं पर ये फ्रेंड्स इम्प्लांट हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। पढ़ें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को और आंसर दें। रैप्चर्ड एक्टोपिक प्रेगनेंसी का एक संभावित सिम्टम्स हो सकता है, बताएं क्या होगा इसका right answer friends. Ruptured ectopic pregnancy का एक संभावित सिम्टम क्या हो सकता है? Possible symptoms of ruptured ectopic pregnancy can be, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन को पहले पढ़ लें फिर आंसर दें। सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पढ़ें अच्छे से फिर आंसर। देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, sudden sudden excruciating pain is lower abdomen. Sudden excruciating pain is lower abdomen. क्या होता है फ्रेंड्स, अचानक से लोअर एब्डोमेन में आपके आ, पेन होने लगता है, ठीक है। ये एक सिम्टम्स है। ज़्यादातर जो एक्टोपिक प्रेगनेंसी वगैरह होती है तो क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें अचानक से दर्द होता है और ये फ्रेंड्स कहाँ पे होता है, लोअर एब्डोमेन पे होता है, ठीक है। इस तरह के फ्रेंड्स जो प्रेगनेंसी ज़्यादातर एक्टोपिक प्रेगनेंसी में ऐसा होता है और इसमें फ्रेंड्स ब्लीडिंग भी होने लगती है, ठीक है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी बहुत ही ज़्यादा रिस्की होती है, इसमें जो दर्द होता है वो फ्रेंड्स बराबर बना रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि रैप्चर ट्यूबल प्रेगनेंसी के लक्षणों में लोअर एब्डोमिनल लोअर एब्डोमिनल में एक्यूट एगोनाइजिंग एक्यूट एगोनाइजिंग या फिर एक्सक्रूएसिंग एस एक्सक्रूसिएटिंग, ठीक है, यहाँ पे एक्सक्रूसिएटिंग, ठीक है, मतलब कहने का कि अत्यंत दुखदाई, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, ठीक है। इस प्रकार की जो प्रेगनेंसी होती है, एक्टोपिक प्रेगनेंसी होती है, जहाँ पे आपके लोअर एब्डोमिनल में फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा दर्द का होना, ठीक है, असहनीय दर्द इसे कहा जाता है, ठीक है, अत्यंत दुखदाई व यहाँ पे कोलिकी पेन होना, कोलिकी पेन होना, नौसिया व वोमिटिंग होना, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि नौसिया भी होती है, वोमिटिंग भी होती है फ्रेंड्स, चक्कर भी आते हैं आपको और उल्टी वगैरह भी होती है, ठीक है। सिनोप अटैक भी हो सकते हैं, अचानक गस खाकर गिर पड़ना, अचानक क्या होता है कि अचानक गस खाकर गिर पड़ना तथा वजाइनल ब्लीडिंग होना, ठीक है, क्योंकि वजाइनल ब्लीडिंग तो होती है फ्रेंड्स, क्योंकि एक्टोपिक प्रेगनेंसी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है। और जैसे ही रैप जो आपके रैप्चर ट्यूबल प्रेगनेंसी के लक्षण में फ्रेंड्स यही होता है कि आपके लोअर एब्डोमेन में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टीन है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर थर्टीन को और आंसर दें फ्रेंड्स। कर्मम यहाँ पे Karman type catheter is use in condition, बताएं फ्रेंड्स ये जो आ, कर्मन प्रकार का कैथेटर है वो किस में यूज होता है, किस स्थिति में यूज किया जाता है फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका right answer. Karman Type catheter is use in condition, ये किस कंडीशन में इसे यूज किया जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें। ये फ्रेंड्स जो, अ, करमन टाइप का जो आपका कैथेटर है एबॉर्शन में यूज किया जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप देख लें फ्रेंड्स कि करमन कैथेटर एक प्रकार का कैथेटर होता है जिसका यूज एबॉर्शन के लिए यूट्रस को सक्शन करिटेज करते, करिटेज करने में होता है फ्रेंड्स, ठीक है। करमन कैथेटर एक प्रकार का कैथेटर होता है जिसका यूज एबॉर्शन के लिए यूट्रस को सक्शन यानी कि कुरेटिस, ठीक है, कुरेटिस करने में होता है। चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 पढ़ें। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, अ, 14 को, 14 नंबर क्वेश्चन है, पढ़ लें इसे और आंसर दें। Fertilized ovum is implanted and developed outside the uterine cavity is known as. अभी आपने फ्रेंड्स इसे पढ़ा था अच्छे से, तो आप बताएं कि इस तरह का फ्रेंड्स ये किस प्रेगनेंसी में ऐसा होता है। जो फर्टिलाइज्ड ओवम है वो कहते हैं कि इम्प्लांट होने लगता है, ठीक है, इम्प्लांट हो जाता है एंड डेवलप भी होने लगता है। फर्टिलाइज ओवम ये फ्रेंड्स क्या होता है, इम्प्लांट हो जाता है और डेवलप भी होने लगता है, कहाँ पर, आउटसाइड ऑफ यूट्राइन कैविटी, ठीक है, यूट्राइन कैविटी के कहाँ, आउटसाइड में। तो फ्रेंड्स ये किस नाम से जाना जाता है? निषेचित जो डिम्ब है फ्रेंड्स ये गर्भाशय गुहा के बाहर प्रत्यारोपित और विकसित किया जाता है, ठीक है, ये आराम से वहीं पे फलने फूलने लगता है। तो फ्रेंड्स जिसे किस नाम से जाना जाता है, तो फ्रेंड्स इसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी के रूप में से जानते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका राइट होगा। अब एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि ये किस तरह से होता है, क्या है फ्रेंड्स एक्टोपिक प्रेगनेंसी, ठीक है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी से तात्पर्य फर्टिलाइज्ड ओवम का यूट्रस के बाहर रोपित अर्थात इम्प्लांट होना होता है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी ये क्या होती है। क्या होती है फ्रेंड्स कि जो फर्टिलाइज्ड ओवम होता है उसका यूट्रस के बाहर ही रोपित होना होता है, ठीक है, इम्प्लांट होना होता है, जो कि सामान्य रूप से फैलोपियन ट्यूब में होता है। और ये फैलोपियन ट्यूब के किस जगह पे होता है, तो फ्रेंड्स ये फैलोपियन ट्यूब के एम्पुला में होता है सर, ठीक है। लेकिन कभी-कभी हमेशा एम्पुला में ही नहीं होता है, ये भी फ्रेंड्स कि हमेशा ऐसा नहीं कि हमेशा एम्पुला में ही होता है, लेकिन कभी-कभी पेरिटोनियम, पेरिटोनियम में, ओवरी एवं ब्रॉड लिगामेंट में भी हो सकता है। ये क्या होता है, कभी-कभी पेरिटोनियम में हो सकता है, ओवरी में भी हो सकता है, या फिर ब्रॉड लिगामेंट में भी हो सकता है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देख ले कि कितने परसेंट किस तरह से चांसेस होते हैं। 90 से 95% एक्टोपिक प्रेगनेंसी है, ठीक है, 90 से 95% एक्टोपिक प्रेगनेंसी फैलोपियन ट्यूब में होती है, ठीक है। 90 से 95%, ज़्यादातर मैंने बताया था अधिकतर जो प्रेगनेंसी होती है 90 से 95% जो एक्टोपिक प्रेगनेंसी होती है फ्रेंड्स फैलोपियन ट्यूब के एम्पुला में ही होती है। इनमें से फ्रेंड्स 8% यूट्राइन एम्पुला में, ठीक है, 8% कहाँ होती है, यूट्राइन एम्पुला में हो जाती है, और 12% इस्थमस में एवं 2 से 3% फ्रेंड्स इंटरस्टिकल्स में भी होती है।
तो फ्रेंड्स चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 15 है। पढ़ें क्वेश्चन नंबर 15 को और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका right answer. Most common site of ectopic pregnancy is, अस्थानिक गर्भावस्था का सबसे आम स्थान कौन सा है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। जैसा कि अभी आपने फ्रेंड्स पढ़ा भी है, most common site of ectopic pregnancy is pregnancy is, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा अस्थानिक गर्भावस्था का सबसे आम स्थान कौन सा है? अभी आपने फ्रेंड्स पढ़ा था कि 90 से 95% तक, ठीक है, 90 से 95% तक कहाँ पे होता है? एम्पुला में होता है फ्रेंड्स। कहाँ पे? ट्यूबल एम्पुला में। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन ए आपका राइट होगा कि ampullary region in the fallopian tube. कहाँ पे होता है? Ampullary region in the fallopian tube, fallopian tube के एम्पुलरी रीजन पे, एम्पुलरी क्षेत्र पर होता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 16 को और आंसर दें। Most common cause of spontaneous abortion is, अभी आपने फ्रेंड्स पढ़ा भी था, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। अच्छे से भी पढ़ा था आपने, ऊपर के जो क्वेश्चन थे जस्ट अभी आपने पढ़ा है, अगर आपने अच्छे से पढ़ा भी होगा तो ज़रूर आप आंसर दे पाएंगे। स्वतः स्फूर्त गर्भ गर्भपात का सबसे आम कारण क्या है? Most common cause of spontaneous abortion is, तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी आपका राइट होगा, जर्म प्लाज्म डिफेक्ट, क्या germ plasm defect, option D आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन होने का सबसे कॉमन यानी कि 50% कारण कंसेप्टस, स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन होने का सबसे जो कॉमन कारण होता है, रीजन्स होता है 50%, ये कंसेप्टस में chromosomal abnormalities, germ plasm defect होता है फ्रेंड्स, ठीक है। क्या होता है फ्रेंड्स कि कंसेप्टस में क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज, जो असमानताएं होती हैं फ्रेंड्स, जर्म प्लाज्म डिफेक्ट होना होता है, अर्थात डिफेक्ट इनटू रिप्रोडक्टिव टिश्यूज होना होता है। इनमें सबसे जो कॉमन होता है फ्रेंड्स ये ऑटोसोमल ट्राइसोमी होता है। सबसे जो कॉमन होता है ये ऑटोसोमिक ऑटोसोमी होता है फ्रेंड्स, ऑटोसोमल या ट्राइसोमी होता है। अन्य कारणों में अगर हम बात करें फ्रेंड्स ये एंडोक्राइन व metabolic factor, infection, anatomical abnormalities जैसे कि इनकम्पिटेंट सर्विक्स व कुछ अस्पष्ट कारण भी हो सकते हैं जो फ्रेंड्स में दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 17 को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, पहले अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें। Mid trimester pregnancy, mid trimester pregnancy में बार बार होने वाले अर्थात रिकरेंट एबॉर्शन, अर्थात बार बार मतलब कि लगातार होने वाले जो कारण होते हैं एबॉर्शन के कारणों में सम्मिलित है। Causes of recurrent abortion in mid trimester pregnancy include, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Mid trimester pregnancy में बार बार होने वाले एबॉर्शन के कारणों में सम्मिलित हैं, तो बताएं फ्रेंड्स ये क्या सम्मिलित हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, सर्वाइकल इनकम्पिटेंस, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे बी आपका राइट होगा।
एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि दूसरी तिमाही सेकेंड ट्राइमेस्टर में होने वाले गर्भपात अर्थात एबॉर्शन का सबसे आम कारण सर्वाइकल इनकम्पिटेंस होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फ्रेंड्स 18 है। फ्रेंड्स ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें। सर्कलेज अर्थात encircling, encircling cervix with suture, cerclage को कौन सी कंडीशन या एबॉर्शन वाले पेशेंट में किया जाता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। जो सर्कलेज है इसको कौन सी कंडीशन या फिर एबॉर्शन वाले पेशेंट में किया जाता है? अर्थात cerclage is performed in patient with the following condition और एबॉर्शन। गेस करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। पढ़ें फ्रेंड्स क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें फिर आंसर दें, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी देखिए आपका राइट होगा, इनकम्पिटेंट सर्विक्स। ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट होगा, इनकम्पिटेंट सर्विक्स। एक्सप्लेन देख लें फ्रेंड्स कि प्रेगनेंसी के कारण या प्रेगनेंसी के दौरान सर्वाइकल इनकम्पिटेंस को ट्रीट करने के लिए यानी सर्विक्स यूट्री के चारों ओर प्रेगनेंसी के दौरान सर्वाइकल इनकम्पिटेंस को ट्रीट करने के लिए सर्विक्स यूटेरी के चारों ओर लिगेचर्स का यूज करना सर्वाइकल सर्कलेज कहलाता है। इसके चारों सर्विक्स यूटेरी के चारों ओर लिगेचर का यूज करना सर्वाइकल सर्कलेज कहलाता है। इसका यूज सर्वाइकल इनकम्पिटेंस में होने वाले स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन को रोकने के लिए कर, किया जाता है। इसका जो यूज है फ्रेंड्स ये सर्वाइकल इनकम्पिटेंस में होने वाले स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन को रोकने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 18 जो था फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन था फ्रेंड्स। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो फ्रेंड्स, कोई क्वेश्चन ना समझ में आया फ्रेंड्स, अदर कोई भी क्वेरी हो फ्रेंड्स, आप बेहिचक फ्रेंड्स हमारे व्हाट्सअप ग्रुप नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप ग्रुप नंबर है eight double zero nine zero three one six eight zero. Friends आप इस नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं फ्रेंड्स। और कोई भी फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन हो या फिर अदर फ्रेंड्स क्वेरी हो फ्रेंड्स, हम कुछ दिन से लाइव क्लासेस नहीं ले पा रहे हैं फ्रेंड्स कुछ कारणवश, क्योंकि फ्रेंड्स जो सर लाइव क्लासेस लेते थे प्रेजेंट टाइम वो उस समय थोड़ा आ, उनकी शायद ड्यूटी ज़्यादा लग रही है या फिर थोड़ी तबीयत उनकी अच्छी नहीं है, क्यों क्लास नहीं ले पा रहे हैं लाइव क्लासेस। ठीक है, तो हालांकि बहुत जल्द ही लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे आपकी। और फ्रेंड्स इस ग्रुप पे जुड़ने के और भी कई फ़ायदे हैं फ्रेंड्स। कोई भी अपडेट होती है हम इसी ग्रुप पर देते हैं फ्रेंड्स, और लाइव क्लासेस तो चलती ही रहती हैं, ज़्यादातर लाइव क्लासेस चलती रहती हैं फ्रेंड्स, लेकिन कुछ समय से नहीं हो पाई हैं कुछ कारणवश। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसमें जो भी कैंडिडेट जुड़ना चाहते हैं वो फ्रेंड्स हमें हाई लिखे, अपना नाम लिखे, अपनी क्वालिफिकेशन लिखे, हम जरूर आपको ऐड कर देंगे ग्रुप में। और जैसे ही लाइव क्लासेस स्टार्ट होती है आपको ग्रुप में लिंक मिल जाएगा, आप डायरेक्ट लाइव हो सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।